लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर भाजपा यूपी की हर सीट पर अपने उम्मीदवारों का नाम फाइनल करना शुरू कर दिया है। भाजपा अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कब करेगी, अभी इसका संकेत नहीं मिला है, लेकिन सीटों पर कयास लगाए जाने लगे हैं। लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश की अधिकांश सीट को लेकर चर्चा तेज है। खासकर भारतीय जनता पार्टी की सभी विजयी सीटों पर राजनीतिक पंडितों और मीडिया के साथ साथ विपक्षी दलों की निगाहें टिकी है। सूत्रों की माने तो भाजपा ने यूपी की हर सीट पर अपने प्रत्याशियों के नाम तय करने शुरू कर दिए हैं। हालाँकि उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कब होगा, इसके संकेत नहीं मिले हैं। फ़िलहाल कई सीटों पर कयासबाजी का दौर तेज है। इन्हीं में से एक है पूर्व केंद्रीय मंत्री मेनका गांधी की सीट पीलीभीत। एक समाचार एजेंसी की खबर की माने तो बीजेपी पिछली बार की तरह इस बार भी मेनका गांधी की सीट बदल सकती है। हालाँकि अभी तक इसके स्पष्ट संकेत पार्टी ने नहीं दिए हैं। इस बीच पॉलिटिकल पंडित बता रहे हैं कि मेनका गांधी के निर्वाचन क्षेत्र सुल्तानपुर से पार्टी पूर्व ईडी अधिकारी से विधायक बने राजेश्वर सिंह को मैदान में उतार सकती है। राजेश्वर सिंह सुल्तानपुर से ताल्लुक रखते हैं। फ़िलहाल वो राजधानी लखनऊ की सरोजनी नगर विधानसभा सीट से बीजेपी विधायक है। राजेश्वर सिंह इन दिनों सुल्तानपुर में काफ़ी वक्त बिता रहे हैं, कहे तो ओवरटाइम कर रहे हैं। आपको बता दें कि पूर्व ईडी अधिकारी राजेश्वर सिंह के बारे में कहा जाता है कि वे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की गुड लिस्ट में हैं। केंद्र भी उनके परफॉर्मेंस से खुश है। ज्ञात हो, सुल्तानपुर सीट भाजपा का गढ़ रही है। मेनका गांधी भाजपा की पुरानी और तेज तर्रार सांसद रही है। केंद्रीय मंत्री रहते उनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा था, मगर बीते लोकसभा चुनाव में मेनका गांधी ने सुल्तानपुर सीट से चुनाव लड़ा था। इस चुनाव में उन्होंने बीएसपी उम्मीदवार को हराया था। इससे पूर्व यानी 2014 के लोकसभा चुनाव में मेनका गांधी ने पीलीभीत से चुनाव लड़ा था। तब उन्होंने बुद्ध सेन वर्मा को करीब तीन लाख वोटों के अंतर से शिकस्त दी थी। इससे पहले 2004 का लोकसभा चुनाव भी मेनका गांधी ने पीलीभीत से लड़ा था। इस तरह 2009 में उन्होंने सुल्तानपुर सीट से चुनाव लड़ा। इसी आधार पर इन कयासों को और हवा मिल रही है। उल्लेखनीय है कि मार्च में किसी भी वक्त लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी हो सकती है। भारत निर्वाचन आयोग की टीम 29 फरवरी को उत्तर प्रदेश पहुँच रही है। टीम यहाँ चुनाव तैयारियों का जायजा लेने के साथ प्रशासन और राजनीतिक पार्टियों के साथ मीटिंग करेगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को खुलेआम लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी की जीत का ऐलान कर दिया है।
रेल योजनाओं की सौगात देते हुए पीएम मोदी ने कहा, हमारी सरकार का तीसरा कार्यकाल जून से शुरू होगा। इस कार्यकाल में घोषित की गई परियोजनाओं की गति इतनी तेज और पैमाना इतना बड़ा होगा कि लोग आश्चर्य करेंगे। पीएम मोदी ने कहा, भारतीय जनता पार्टी 370 से अधिक सीट जीतेगी। इसके साथ ही देश 1000 साल की नींव रखी जाएगी। 10 साल के अनुभव के आधार पर मैं यह कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगी दलों के साथ मिलकर अब की बार 400 सीटों पर विजय पार करेगी। भारत मेरे तीसरे कार्यकाल में दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा, यह मोदी की गारंटी है। ऐसे में क्या कहना है आपका इस खबर पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।